Hello friends, welcome to English Grammar Stage YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग present indefinite tense के interrogative sentence के बारे में पढ़ेंगे। तो पहचान वही रहती है जिन वाक्यों के अंत में ता है, ती है, ते है आदि शब्द आते हैं, present indefinite tense कहलाता है। हम उसी tense के अंतर्गत interrogative sentence पढ़ेंगे। interrogative sentence को हिंदी में प्रश्नवाचक वाक्य कहते हैं। प्रश्नवाचक वाक्य वे वाक्य होते हैं जिनमें प्रश्नवाचक शब्द लगा हुआ रहता है, जैसे क्या, क्यों, कैसे, कौन सा। ये अगर कोई भी किसी भी वाक्य में लगा हो तो वह वाक्य प्रश्नवाचक वाक्य बन जाता है। जैसे उदाहरण के लिए, राम घर क्यों जाता है, तो क्यों से पता चला कि ये जो वाक्य है वो प्रश्नवाचक वाक्य है, और ता है, ती है, ते है से पता चलता है कि ये tense present indefinite tense का है। ठीक, अब दूसरे, अब इसमें हम आपको बता दें जो प्रश्नवाचक वाक्य होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। एक प्रकार में वह वाक्य आता है जिसके बीच में प्रश्नवाचक शब्द दिया रहता है, और दूसरा प्रकार वह आता है जिसके शुरुआत में क्या शब्द दिया रहता है। तो देखिए, क्या राम घर जाता है, ये भी प्रश्नवाचक वाक्य है, और राम घर क्यों जाता है, ये भी प्रश्नवाचक वाक्य है। दोनों को बनाने के नियम थोड़ा सा बस अंतर हो जाता है, इसमें आप लोग ध्यान दीजिए। जो मैं नियम लिखा रहा हूँ उनको आपको याद करना है। पहला नियम होता है, यदि वाक्य की शुरुआत, यदि वाक्य की शुरुआत क्या शब्द से हो, इसको आप ऐसे स्क्रॉल कर ले, वो कर लीजिए, मतलब ये क्या कहते हैं इसको, इन्वर्टेड कामा जो भी कहते हो, एपोस्ट्रॉफी जो भी। यदि वाक्य की शुरुआत क्या शब्द से हो तो सबसे पहले सहायक क्रिया do या does, दो सहायक क्रियाएं होती हैं ना, तो do या does, एक वचन के लिए does का प्रयोग किया जाता है और बहुवचन के लिए do का। तो ये आपको हमने पिछली वीडियो में बताया है, तो आप लोग इससे समझ जाएंगे। अभी हम और भी नियम लिखाएंगे। यदि वाक्य की शुरुआत क्या शब्द से हो तो सबसे पहले सहायक क्रिया do या does लगाते हैं, उसके बाद कर्ता लिखते हैं, उसके बाद कर्ता लिखते हैं। ये पहला नियम हो गया, ठीक। और दूसरा नियम, दूसरा नियम क्या है, यदि वाक्य की शुरुआत, यदि वाक्य की शुरुआत इसमें नहीं लिखेंगे, लिखेंगे यदि वाक्य के बीच में, प्रश्नवाचक प्रश्नवाचक शब्द आए तो सबसे पहले उस प्रश्नवाचक वाक्य की अंग्रेजी लिखते हैं, उस प्रश्नवाचक वाक्य की अंग्रेजी लिखते हैं, उस प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी लिखते हैं, अंग्रेजी लिखते हैं, लिखते हैं। ठीक, ध्यान दीजिए, यदि वाक्य की शुरुआत क्या शब्द से हो तो सबसे पहले सहायक क्रिया डू या डज का प्रयोग करते हैं और उसके बाद ना कर्ता लिखते हैं। ठीक, ये एक नियम हो गया जो जो कि इस सेंटेंस के लिए अप्लाई होगा, क्या राम घर जाता है, इसके लिए ये वाला से नियम अप्लाई होगा। ठीक, और दूसरा नियम क्या है, यदि वाक्य के बीच में प्रश्नवाचक शब्द आए तो सबसे पहले उस प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी लिखते हैं, तो ये पहले वाले के लिए अप्लाई होगा। जैसे राम घर क्यों जाता है, तो क्यों शब्द प्रश्नवाचक शब्द है जो कि वाक्य के बीच में आया हुआ है, तो सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी लिखते हैं। इसके आगे और थोड़ा सा लिख लें, इसके बाद सहायक क्रिया लगाते हैं, सहायक क्रिया लिखते हैं या लगाते हैं। सहायक क्रिया क्या होती है present indefinite tense की, डू या डज। ये याद रखना, present indefinite tense में सहायक क्रिया डू या डज होती है। एक वचन के साथ डज का प्रयोग और बहुवचन के साथ डू का प्रयोग। ठीक, तो ये दो नियम हो गए। अब आप मेथड लिख लीजिए, सूत्र लिख लीजिए किस जिसकी सहायता से हमें वाक्य बनाने होते हैं। तो इसको आप सूत्र या मेथड या फार्मूला कुछ भी लिख सकते हैं। M E T H O D method मतलब फार्मूला जो जोड़ने का मेथड होता है। ठीक, तो सबसे पहले हम किसके लिए बताएंगे, जिस जो कि वाक्य के सब शुरुआत में क्या आए उसके लिए पहले। तो सबसे पहले डू या डज, ये helping वर्ब हो गई डू या डज, प्लस कर्ता प्लस मेन वर्ब मतलब मुख्य क्रिया, फिर प्लस अन्य शब्द, अन्य शब्द। ये हो गया किसके लिए, इसको आप कोष्ठक में लिख सकते हैं जब वाक्य की शुरुआत क्या से होती है तो ये नियम लगेगा। और जब वाक्य के बीच में आए अगर कोई प्रश्नवाचक शब्द तो उसके लिए नियम थोड़ा सा चेंज हो जाता है। नियम ये हो जाता है, प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी सबसे पहले लिखेंगे प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी, तो ये प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी हो गई। उसके बाद जो ये लिखा रहता है पूरा वही आ जाता है। तो ये आपको एक्स्ट्रा क्या हो जाता है, प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी एक्स्ट्रा हो जाती है। तो प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी, फिर डू या डज, फिर इसके बाद कर्ता, फिर मुख्य क्रिया, फिर अन्य शब्द, ये उसी प्रकार चलता है, ठीक। बस थोड़ा सा चेंज हो जाता है। वो क्या चेंज हुआ, प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी पहले लिखनी पड़ती है, ठीक। अब ये, ये कौन से सेंटेंस में अप्लाई करेंगे आप लोग, ये अप्लाई करेंगे आप लोग जिनके बीच में प्रश्नवाचक वाक्य आता है, ठीक। तो चलिए अब हम उदाहरण देखते हैं। तो उदाहरण में हम लिख रहे हैं, उदाहरण में तीन चार क्वेश्चन। राम खाना घर, राम घर क्यों जाता है, राम घर क्यों जाता है, ठीक। तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद में आपको प्रश्नवाचक चिन्ह भी लगाना है, ठीक। ये आप बहुत महत्वपूर्ण बात है, ये प्रश्नवाचक चिन्ह भी आपको क्वेश्चन के बाद में लगाना है। क्वेश्चन मार्क जो प्रश्न रहेगा उसके बाद में प्रश्नवाचक चिन्ह लगाना बहुत जरूरी है। तो राम घर क्यों जाता है, क्यों से पता चला कि ये प्रश्नवाचक वाक्य है, और ता है से पता चला कि ये present indefinite tense का वाक्य है। तो सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, अब ये दूसरी टाइप वाला क्वेश्चन है, वो है प्रश्न है, मतलब ये जो सेंटेंस दिया गया है वो दूसरी टाइप वाला है। तो सबसे पहले प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी, तो प्रश्नवाचक शब्द क्या हो गया, क्यों, तो क्योंकि अंग्रेजी क्या होती है, why, W H Y, why लिख दिया। फिर उसके बाद डू या डज, तो डू या डज का प्रयोग हम कर्ता के अनुसार करते हैं। एक वचन कर्ता के साथ डज का प्रयोग और बहुवचन कर्ता के साथ डू का प्रयोग। तो ये राम जो है एक वचन करता है, इसलिए यहाँ पर हम लोग डज का प्रयोग कर देंगे, why does. फिर इसके बाद कर्ता, कर्ता क्या है, राम, तो राम लिख देंगे आप, राम का नाम है तो राम। इसके बाद मुख्य क्रिया, मुख्य क्रिया क्या हो गया, जाना, जो कार्य किया जा रहा है, तो जाने का कार्य किया जा रहा है, जाता है, है ना। तो जाता है की अंग्रेजी होती है गो, ठीक। अब इसमें एस या ई एस नहीं लगाएंगे क्योंकि ये नियम के खिलाफ है। हमने जो है इसमें ये नियम नहीं लिखाया कि आप इसमें एस या ई एस लगाएं, क्योंकि ये जो है simple sentence में केवल चलता है, जबकि हम कौन सा सेंटेंस हल कर रहे हैं, प्रश्नवाचक, तो interrogative sentence चल, हल कर रहे हैं, ठीक। अब उसके बाद अन्य शब्द, अन्य शब्द क्या हुआ, होम, तो यहाँ पर होम लिख देंगे। अब आप लोग एक बात याद रखना, जब होम घर के लिए जाता है तो यहाँ पर टू नहीं लगता। अन्य जगहों में अगर कहीं पर जाने की बात की जाती है तो गो के बाद ज़्यादातर टू प्रीपोजिशन का यूज कर दिया जाता है, लेकिन होम के बाद, होम के पहले आप टू प्रीपोजिशन का प्रयोग नहीं करेंगे। और इसके बाद आपको प्रश्नवाचक चिन्ह लगा देना है। इसके बाद अब हम दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं।
ये हो गया एक। दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, जितेंद्र क्यों लिखता है, जितेंद्र पुस्तक क्यों लिखता है, ठीक। तो हो गया जितेंद्र पुस्तक क्यों लिखता है, क्यों लिखता है, ठीक। तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, जितेंद्र की अंग्रेजी नहीं लिखेंगे, सबसे पहले हम प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी लिखेंगे व्हाई। फिर इसके बाद एक वचनकर्ता के साथ do does का प्रयोग और बहुवचनकर्ता के साथ डू का प्रयोग, तो यहाँ पर Does लगा देंगे, जितेंद्र चूंकि एक वचन है, ठीक। इसके बाद कर्ता, कर्ता क्या है इसमें, जितेंद्र, तो यहाँ पर लिख देंगे जितेंद्र। फिर इसके बाद मुख्य क्रिया, मुख्य क्रिया क्या है, लिखना, तो लिखना की अंग्रेजी हो गई W R I T E, write. फिर इसके बाद क्या लिख रहा है, पुस्तक, पुस्तक की अंग्रेजी बुक। इसके बाद क्वेश्चन मार्क, ठीक। अब हम आपको बताते हैं कि अगर कहीं पर आपको शुरू में क्या शब्द मिले, मतलब दूसरी टाइप, पहली टाइप वाले क्वेश्चन मिले, ये जो हमने बताया कि जो अगर क्या शब्द से शुरुआत होती है तो ये वाला नियम लगता है, मेथड ये वाला लगता है, तो हम उसको भी उदाहरण में आपको बता देते हैं। क्या पिंकी खाना पकाती है, ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन प्रश्नवाचक वाक्य है ना, तो लेकिन इसमें नियम थोड़ा सा चेंज हो जाता है। इसमें आपको प्रश्नवाचक वाक्य की अंग्रेजी नहीं लिखना है, डायरेक्ट आपको डू या Does का प्रयोग करना है। तो पिंकी एक वचन है तो एक वचन के साथ Does का प्रयोग कर देंगे, ये हो गया डू या Does, तो Does लग गया। फिर कर्ता पिंकी, तो पिंकी की अंग्रेजी लिख देंगे। इसके बाद मुख्य क्रिया पकाना, पकाना की अंग्रेजी क्या होती है, कुक। फिर इसके बाद अन्य शब्द खाना, खाना की अंग्रेजी होती है food, F double O D. इसके बाद क्वेश्चन मार्क। ये हो गया तीसरा वाक्य। अब हम चौथा वाक्य देख लेते हैं। क्या राधा गेंद खेलते हैं, यहाँ पर राधा ना लिख के हम बहुवचन कर्ता कोई बना लेते हैं, तुम लिख देते हैं। क्या तुम गेंद खेलते हो। ठीक, ये हम क्यों ले रहे हैं? चूंकि अभी हमने बहुवचन में नहीं बताया है। क्या तुम गेंद खेलते हो, ये तुम लिखा हुआ है यहाँ पर, क्या लिखा हुआ है? तुम। ठीक, क्या तुम गेंद खेलते हो, ये हमने जो है एक वाक्य लिया। अब ये तुम हमने क्यों लिया? क्योंकि तुम जो होता है वो बहुवचन कर्ता होता है। तो अभी हमने एक वचन ही कर्ता के सूत्र में जो बताए हैं, अभी एक ही वचन के बताए हैं उदाहरण में, तो हम सोचे कि आपको बहुवचन में भी बता दिया जाए। ठीक, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक वचनकर्ता के साथ डू का प्रयोग, सॉरी डज का प्रयोग और बहुवचनकर्ता के साथ डू का प्रयोग करते हैं। तो तुम जो होता है वो बहुवचनकर्ता में आता है, तो इसके लिए क्या हो जाएगा? डू. फिर इसके बाद कर्ता, कर्ता क्या है? तुम, तो तुम की अंग्रेजी यू, वाई ओ यू. फिर इसके बाद यहाँ पर आप देखते जाएं, ये नियम है मेन, हमने जो बताया है, डू या डज, फिर कर्ता, फिर मुख्य क्रिया। मुख्य क्रिया क्या है? खेलना। खेलना की अंग्रेजी हो जाएगी पी एल ए वाई। इसके बाद गेंद, गेंद की अंग्रेजी क्या हो जाएगी? Ball, B A double L. Do you play ball, उसके बाद क्वेश्चन मार्क। ये आपको नहीं भूलना है। अब हम आपको तीन चार आपको और उदाहरण दे देते हैं जिससे आप लोगों को डाउट ना रहे। ठीक, अगला उदाहरण है मीरा बाजार कब जाती है। सबसे पहले हम प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी लिखेंगे कब। कब की अंग्रेजी होती है व्हेन. तो हम लोग जो है एक नया वीडियो बना देंगे जिसमें हम प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी आपको बता देंगे, जिससे आप लोगों को मीनिंग याद करने में आसानी होगी। ठीक, तो कब की अंग्रेजी हो गई व्हेन. फिर इसके बाद डू या डज, तो मीरा एक वचन है, एक वचनकर्ता के साथ डज का प्रयोग। ये हमने डू या डज का प्रयोग आपको इन indefinite tense के negative sentence में बताया है कि एक वचनकर्ता के साथ डज का प्रयोग लगा किया जाता है और बहुवचनकर्ता के साथ डू का प्रयोग किया जाता है। ठीक, अब इसके बाद व्हेन के बाद हो गया डज, फिर इसके बाद क्या लिखना है? मुख्य, सॉरी कर्ता, तो कर्ता क्या है? मीरा, तो मीरा हो गया। इसके बाद मुख्य क्रिया, मुख्य क्रिया क्या है? जाना, तो गो, जी ओ। ठीक, अब बाजार बचा तो बाजार की अंग्रेजी क्या लिख देंगे? Market, M A R K E T. लेकिन अब आप लोग याद रखें कि गो के बाद ज़्यादातर टू प्रीपोजिशन का प्रयोग कर दिया जाता है। When does Meera go to market, इसके बाद क्वेश्चन मार्क। ये आप लोग इस प्रकार बनाएंगे। तुम कहाँ सोते हो, तो सबसे पहले कहाँ की अंग्रेजी लिखेंगे where, W H E R E, where, फिर डू, डू, फिर उसके बाद यू, इसके बाद सोना की अंग्रेजी sleep, where do you sleep. और इसके बाद क्वेश्चन मार्क, तुम कहाँ सोते हो, where do you sleep question mark. इसके बाद क्या बच्चे तालाब में तैरते हैं? तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, डू या डज। चूंकि ये जो वाक्य है ये प्रश्नवाचक वाक्य की शुरुआत दे दी गई है, तो इसमें हम प्रश्नवाचक वाक्य शब्द की अंग्रेजी नहीं लिखेंगे, इसमें हम लिखेंगे डू। डू क्यों आया? चूंकि ये जो बच्चे दिया गया है बहुवचन दिया गया है और बहुवचनकर्ता के साथ डू सहायक क्रिया का प्रयोग किया जाता है। फिर इसके बाद बच्चे, बच्चे की अंग्रेजी C H I L D R E N children, do children. इसके बाद मुख्य क्रिया तैरना, तो swim, S W I M, do children swim. फिर इसके बाद तालाब में, तो लिखेंगे इन, पहले में की अंग्रेजी हो गई इन, फिर तालाब की अंग्रेजी pond, P O N D pond. इसके बाद क्वेश्चन मार्क, ये हो गया do children swim in pond. हम कौन सी किताब पढ़ते हैं? कौन सी आया है तो कौन सी की अंग्रेजी होती है which, W I C H, W H I C H, which, which हो गई जो हो गया प्रश्नवाचक शब्द। इसके बाद डू या डज, तो डू या डज के हिसाब से आ जाएगा डू। इसके बाद कर्ता हम, हम की अंग्रेजी होती है वी, व्हिच डू वी. यहाँ पर आप लोगों को मैं बता दूं, इसमें थोड़ा सा चेंजमेंट रूल चेंज होता है। हम कौन सी किताब पढ़ते हैं, कौन सा कौन सी के साथ में हम जो आगे दिया रहता है उसको भी साथ में लिख लेते हैं, ठीक। याद रखना, कौन सा कौन सी अगर कहीं पर वाक्य में दिया गया हो तो उसके बाद में जो भी दिया गया हो वो ऑब्जेक्ट आपको साथ में लिखना है। तो व्हिच के साथ तुरंत आपको बुक लिख देना है, व्हिच बुक। ये व्हिच कौन सा कौन सी के लिए प्रयुक्त होता है और उसके साथ जो लिखा रहता है उसको भी साथ में लिए रहता है। तो हम कौन सी किताब पढ़ते हैं तो व्हिच बुक साथ में लिख देंगे, कौन सी किताब, ये पूरा प्रश्नवाचक शब्द बन गया, ठीक। फिर डू, फिर वी, फिर इसके बाद मुख्य क्रिया हो गई read, R E A D. अब इसके बाद कुछ नहीं बचा है तो आप क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। ये सही वाक्य बनाने का नियम होता है। क्योंकि कौन सा कौन सी जो है ये होता है, ये थोड़ा सा एक्सेप्शन होता है, अपवाद होता है। तो इसमें आप लोग विशेष ध्यान दें, कौन सा कौन सी अगर कहीं पर दिया गया हो तो उसके साथ जो दिया गया हो उसको भी प्रश्नवाचक शब्द में ऐड करके साथ में लिख देना है। अगला दिया गया है गाय दूध क्यों देती है। सबसे पहले प्रश्नवाचक वाक्य की शब्द की अंग्रेजी लिख देंगे वाई, फिर इसके बाद डज, फिर इसके बाद गाय की अंग्रेजी cow, C O W, why does cow. फिर देना, देना की अंग्रेजी गिव, और दूध की अंग्रेजी milk, M I L K. Why does cow give milk, और फिर क्वेश्चन मार्क। ये हो गया प्रेजेंट इंडिफिनिट का नक्श, ये प्रश्नवाचक वाक्य बनाने का नियम और उदाहरण। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।